semester 2 में जो आपका paper है common course 5 that is cc5 उस paper का नाम है mathematical and computational thinking और इस paper में आज के lecture में आप देखेंगे कि computational thinking के parts क्या क्या होते हैं कल के lecture में हमने आपको बताया था कि computational thinking होता क्या है हमने different examples आपको दिये थे आप में से जो लोग नहीं देखें हैं पहले कल का video जाके देखें computational thinking होता क्या है तब आज का lecture आपको समझ में आएगा तो चले शुरू करते हैं कि computational thinking के parts क्या होते हैं generalist के चार parts होते हैं screen पे आप देखेगा parts of computational thinking very important question exam के लिए भी है और जब आप इस topic को पढ़ेंगे तो आपको ये चारो points पे focus करना पढ़ेगा तो सबसे पहला point है decomposition अब इसको आपको हम हिंदी में भी बहुत असान शब्दों में समझाएंगे होता क्या example दे रहे के समझाएंगे ताकि आपके concept बहुत clear हो जाएं ठीक है तो सबसे पहला है decomposition दूसरा है pattern recognition और तीसरा है abstraction और चौथा है algorithmic thinking ठीक है ये चार parts होते हैं computational thinking के हमने आपको बताया था कि programming करने के पहले जो सोच होती है जो plan होते हैं उसको हम कहते हैं computational thinking और इसको करने से क्या-क्या advantages है benefits है हमने कल के video में already discuss मैंने करी है आप उसको जाके देखिएगा तो चलिए सबसे पहले देखते हैं decomposition को details में देखते हैं होता क्या है decomposition का मतलब होता है अगर English में या Hindi में जानिएगा तो इसको मतलब होता है तोड़ देना ठीक है ना to break यानि कि तोड़ना या इसको हम ऐसे लिख सकते हैं तोड़ना अगर बहुत बड़ा problem है बहुत बड़ी जो complex problem उसको चोटे चोटे पार्ट में तोड़ने को हम कहते हैं decomposition मिनिंग के लिए यहां तक अब देखतें इसके definition क्या है the first step यानि computational thinking का पहला step जो होता हो decomposition होता है अब decomposition क्या है is an important part of computational thinking because it helps make a problem more manageable यानि decomposition पहला part है और इसका मतलब यह होता है कि जो भी problem होता वो manageable होता है ऐसा क्यों होता है चुकि बड़े-बड़े problem को जब छोटे-छोटे parts में break कर देंगे तो बहुत असान हो जाएगा समझना ठीक है ना एक बहुत बड़ा problem है बहुत बड़ा task है उस task को काम को छोटे-छोटे पार्ट में बार देने के बाद समझना आसान हो जाता है तो decomposition उसी को करते हैं उसके बाद देखें it also helps problem solvers to better define and understand the problem यानि यह जो problem solve करने वाले होते हैं जिसको हम करते हैं problem solvers यानि जो समस्याओं का हल करते हैं उनके लिए यह समझना इस समस्या को समझना या problem को समझना या problem को define करना बहुत असान हो जाता है decomposition के थुरू ठीक है आगे देखिए decomposition is the process of breaking down a problem or challenges यानि को problem है को task है को challenge है उसको तोड़ देना उस परकिरिया को कहते हैं decomposition ठीक है और किसमें तोड़ना into small manageable parts इतनी small parts में तोड़ना ताकि वो आसानी से manage हो जाए समझ में आ जाए जब तक problem को define नहीं करेंगे problem को नहीं समझेंगे उसकी solution नहीं मिलने वाली है ठीक है जब भी आप देखें आपने math वगरा बनाया होगा तो math अगर लंबा बनता है तो आप equation 1, equation 2, equation 3 करते हैं तो आपको समझ में आता है कि ये equation ये है इस से ये solution मिला, equation 2 से ये मिला तो definitely आप को आप समझ में आ गया होगा कि problem को छोटे छोटे पार्ट में क्यों हम break करते हैं I hope कि decomposition समझ में आ गया होगा ठीक है एक diagram से समझेए कि ये आपका computational thinking है और ये इसके चार पार्ट्स है decomposition इसमें diagram में देखिए एक बड़ा problem को छोटे छोटे पार्ट में divide किया गया है then abstraction है then pattern recognition है and algorithms है ये चार इसके parts है exam में पूछा जाएगा what are the parts of computational thinking तो आप इसको लिखेंगे और define भी करेंगे यहाँ पर आप इस वीडियो के जरीए से इस वीडियो के माधियम से आप समझने की कोशिश कीजिए चुकि मैं आपके ही language में बहुत आसान शब्दों में समझा रहा हूँ ठीक है चले अब दूसरा देखते हैं क्या है पहला तो हमारा हो गया decomposition दूसरा है pattern recognition यानि pattern की पहचान recognition का मतला होता है पहचान इसको पहले English में देखते हैं फिर Hindi में भी देखेंग यानि pattern एक pattern है दूसरा pattern उसको match करना, recognize करना, पहचानना उसको हम कहते है pattern recognition अगला स्टेप में देखेंगे pattern recognition involves shifting through information to find similar problems next this is the process of identifying patterns or connections between different parts of the bigger problem यानि problem जो है उसके बीच में क्या connections है क्या patterns है इसके थुरू हम पहचानते हैं अभी मैं इसको हिंदी भी समझाओंगा तो आपको समझ में आ जाएगा देखें आप यहां क्या है pattern पहचान machine learning algorithm यहां से देखें pattern पहचान machine learning algorithm का अपयोग करके pattern को पहचा आनी की परकेरिया है यानि pattern क्या है अगर कोई pattern दिया रहे कोई symbol दिया रहे कोई drawing रहे और उसको पहचान के दूसरा हूबहु उसको उसके जैसा करना तो एक तरह का pattern पहचान कहलाता है ठीक है उसके बाद देखें यहां पे example देख लेते हैं आप जैसे कपलों का रंग आनों का उपयोग करके pattern का परतिने दित किया जाता है यानि pattern से आप समझने की कोशिश किजिए अब यह लाइन देखिए इस विधी में raw data को process किया जाता है raw data का मतलब अभी data का data के ओपर calculation नहीं किया गया data का manipulation नहीं किया गया मतलब rough data है उसको हम raw data करें और इस data को ऐसे format मे बदल दिया जाता है जो machine के लिए उपयोगी साबित होता है ठीक है raw data को समझ में तो machine नहीं आ रहा लेकिन raw data को process करके इस format में बदल देना ताकि machine जो है यानि computer है या दुसरे machine है उसको समझ ले और उसके लिए उपयोगी साबित हो या भी थी raw data के input के रूप में लेती है औ और उसे किसी vicious परकार की category में भी भाजित कर देती है जो एक pattern के रूप में होता है यानि कोई ना को एक pattern बना देना उसको हम कहते है pattern recognition यह definition अप याद कर लिजेगा अभी इसको और देखते है details में क्या क्या आता है next पहले समझ लेते है abstraction क्या होता what do you mean by abstraction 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 actually जो दिखता है जो real में है वो और एक जो नहीं दिखता है जो background में है तो दोनों में से जब हम computational thinking करेंगे तो हम कैसे इसको apply करेंगे आप देखें इसका meaning दूसरा ये भी इसको generalization भी कहते हैं और साथी यहां देखें आप ए abstraction requires computational thinkers to focus only on the most important information चले छोड़े definition आप याद कर लें लेकिन मैं आप को आपके शब्डों में समझा रहा हूं abstraction होता क्या?γα introduction का मतलब होता है जो चीज़े necessary चीज़े होती है जो ज़रूरी चीज़े होती है जरूरी चीज़े उसको लिया जाता है और जो दिखाने की चीज़े नहीं है जिसको दिखाना डिस्प्ले करना जरूर नहीं है उसको ignore क कर दिया जाता है for example example देखें जैसे आप अब इसको देख रहे हैं आप मोबाईल पर हमारा वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो में आपके screen पे जो चीज़ कर रही बोजरूरी चीजह लेकिन जो screen को display कराने में help कर रहा mobile के अंदर सारी machine लगी है तो वो सारे machine को सारे motherboard को दिखाना ज़रूर नहीं है इसलिए वो सब को पीछे कर दिया गया आप background में कर दिया गया है नहीं समझ माया आप देखिए अपने room के चारो तरब देखिए आपके room में switchboard लगा हुआ होगा जहां से आप switch से fan on करेंगे light on करेंगे या switch से और कुछ on करते हैं तो अब देखिए आपको क्या चाहिए switch से आपको light चाहिए output चाहिए switch से आपको fan चाहिए fan से हवा चाहिए but fan और switch के बीच में या light bulb और switch के बीच में जो connection wire है वो दिवार के अंदर है बात समझे में आ रही है यानि unnecessary चीज़े को हम हम जो है वो बाहर नहीं जाहिर करेंगे जो ज़रूरत है उसको लेंगे यानि जो output है उसको हम लेंगे और unnecessary details को हम जो है उसको छुपा देंगे बात समझे में आ गई या और भी आप कहीं पे देखें आप जो plumbing का काम होता वहाँ पे देखें जो pipe वगएरा होता दीवार के पीछे कर दिया जाता चुकि वो जरूरी है बड उसको display करना जरूरी नहीं होता है तो same चीज़े यहाँ है जो चीज़े जरूरी होती है उसको हम शो करेंगे बाकि जो जरूरी शो करने के लिए नहीं है उसको हम hide कर देंगे that is called abstraction ठीक है नहीं समझ में आता तो फिर से हमें comment box में comment कीजेगा ताकि हम आपको फिर और easy example देकर समझाने की कोशिश करेंगे और साथ ही साथ आप अगर नए है चैनल में हमारे तू subscribe कीजेगा अच्छे बच्चे के तरह अच्छे student के तरह subscribe button जो आपको दिख रहा है उसको आप subscribe कीजेए ताकि आपको आने वाला वीडियो मिलता रहे और आप भी खुश रहे हमारे वीडियो से और हम भी आपको वीडियो देते रहें नेक्स स्टेप देखते हैं क्या है लास्ट है शायद हाँ algorithm thinking यह तो मैंने आपको बताया था कि algorithm क्या होता है step by step solution को यानि अब आपने सबसे पहला देखा आपने problem को समझ लिया problem क्या problem को part part कर दिया गया that is decomposition उसके बाद problem को समझ लिया गया pattern recognition के थूरू की समस्या का उसको समझ के हमने match कर लिया कि हाँ यह problem उसके बाद हमने abstraction के थूरू हमने क्या किया जो चीजें display करने की है उसको display किया बाकि unnecessary details को जो है height कर दिया गया ठीक है हमने आपको example पर दिया यह सब होने के बाद अब आपको solution करना है तो जो solution fine किया जाएगा जो समस्या का हल निकाला जाएगा algorithm के थूरू किया जाएगा और algorithm का मतलब होता है कोई भी problem को solve करने के लिए step by step method को follow करना ठीक है या फिर developing a step by step solution to the problem or the rules to follow to solve the problem यानि किसी problem को solve करने के लिए एक एक line एक एक step एक एक कदम आगे बढ़ना उसको हम कहते algorithm कहते हैं ठीक है हमने class मापको कुछ example भी बताया थे लेकिन आने वाले वीडियो मापको हम algorithm के बहुत सारे example बताने वाले हैं कि जो भी आप task real world में करते हैं यानि जो भी task आप daily life में करते हैं जो project का आप daily life में करते हैं जो आप घर में अपना काम करते हैं चाहे खाने पीने से related काम करने से related पढ़ने से related तो जो काम करते हैं वो काम आप step by step करते हैं पहले ये करेंगे देन ये करेंगे तो उसी को हम करते हैं algorithm I hope कि आपको समझ में आया होगा in case इसको problem doubt हो तो जरूर पूछेगा but note copy में अपना आप इसको note कीजी ये बहुत important question है parts of computational thinking मिलते हैं next time next video के साथ thank you very much